अतीव रिष्टी ने किसानों को पहले ही बरबाद कर दिया है जिससे किसान विवी दर्चनों से घिरे हुए हैं वहीं अब मौसम में हुए बदलाव से किसानों की दिखते बढ़ने की संभावनाएं बढ़ गई हैं कपास फसल पर बड़े पैमाने पर असर देखने को मिल रहा है वहीं अचानक मर भीमारी के परकौप से हरे पोधे भी सूपते जा रहे हैं जिससे कपास उत्पादक किसान फिर से आफिक बिक्तों में घिर गए हैं आपको बता दे कि प्रकौती ने किसानों की प्रिक्षा लेना शुरू कर दिया है जिसके चलते अनेक किसानों को अर्चनों का सामना करना पड़ रहा है सोयबीन फसल अत्यदिक बारिश से हाथ से निकल जाने के बाद किसानों को कपास से उमीद थी लेकिन कपास को भी बड़े पेमाने पर जटका लगा है वापसी की बारिश ने सोयबीन सहीत कपास को भी नुकसान किया है मोसम में होने वाले बदलावों का पड़नाम कपास पर देखने को मिल रहा है कपास के फूलों के गलने का परमान बढ़ गया है वहीं पह प्रकरतिक तोर पर गलन की समस्या भी देखने को मिल रही है। प्रकरतिक तोर गलन की समस्या भी देखने को मिल रही है।